नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका TaxReply GST Library में। फाइनली GSTR-1A का इंतज़ार ख़त्म हो गया है और GSTN ने GSTR-1A को पोर्टल पे इनेबल कर दिया है। ये जो मेरे पीछे आप कागज़ का पुतला देख रहे हैं, ये सिर्फ पुतला नहीं है, ये आपके और मेरे सात साल के इंतज़ार और सब्र का प्रतीक है। जिस तरह हम सात साल से इस पुतले की तरह वेट कर रहे थे इस फॉर्म का कि कोई एक ऐसा फॉर्म आए जिसमें हमें अपने करंट मंथ की गलती को सुधारने के लिए अगले महीने का वेट ना करना पड़े। दोस्तों, कितनी बड़ी आयरनी है कि अगर कोई टैक्स पेयर को रिटर्न भरने के बाद अपनी गलती पता भी लग जाए तो भी उसे एक महीना वेट करना पड़ता था अपनी गलती सुधारने के लिए, क्योंकि GSTR-1A जैसा कोई फॉर्म हमारे पास सात साल से नहीं था। सरकार को 2017 से 2024 लग गया आते आते इस फॉर्म को लाने में, जबकि टैक्स पेयर्स की शुरू से ही डिमांड रही है कि अगर हमसे कोई गलती हो गई और हमें पता चल गया तो हम उसको कैसे ठीक करें, इसका कोई तरीका बताइए। हालांकि GSTR-1A में नेक्स्ट जो फाइल करते थे नेक्स्ट मंथ की, उसमें इसका तरीका था कि आप उसको अमेंड कर सकते थे, लेकिन उसके लिए भी एक महीना वेट करना होता था। और कई बार ऐसा होता था कि एक फॉर्म की गलती जब आप नेक्स्ट महीने फॉर्म भरने बैठते थे तो आप भूल ही जाते थे कि पिछले महीने क्या गलती हुई थी। तो कई बार गलती ठीक करना भी रह जाता था, तो हमें फिर एक से ज़्यादा महीने वेट करना पड़ जाता था इस फॉर्म को भरने में। तो ऐसा फॉर्म लाने में सरकार को सात साल लगे। चलो देर आए दुरुस्त आए। फाइनली GSTR-1A जो है वो GSTN ने पोर्टल पे इनेबल कर दिया है। अब टैक्स पेयर्स के लिए खुशखबरी है कि अगर उनसे कोई गलती हो गई GSTR-1 में और उन्हें पता चल गया GSTR-3B file करने से पहले, तो वो इस फॉर्म के थ्रू GSTR-1A, A का मतलब यहाँ पे है अमेंडमेंट, यानी कि वो अपना GSTR-1 amendment जो है वो फाइल कर सकते हैं और अपनी गलती सुधार सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन सरकार ने लगाई है, वो सारी टर्म्स एंड कंडीशंस और GSTN की जो फुल Advisory आई है, आज हम वो पूरी Advisory आपके साथ डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। इस अपडेट में बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि शायद ही ऐसा कोई सात साल में टैक्स प्रोफेशनल या टैक्स पेयर रहा हो जिससे GSTR-1 या 3B में कोई गलती ना हुई हो। तो गलती तो होगी दोस्तों, इंसान है तो गलती तो होगी, पर गलती को रेक्टिफाई करने के लिए जो फॉर्म आया है उसको ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि अगर गलती को सुधारने के टाइम आपने फिर से गलती कर दी तो फिर मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि गलती की गलती की माफ़ी यहाँ पे नहीं है। सरकार ने यहाँ पे प्रॉपर एक Advisory में लिखा हुआ है कि भाई आप GSTR-1A को अमेंड नहीं कर सकते, वन को अमेंड कर सकते हैं 1A के थ्रू, बट 1A में कोई गलती हो गई तो फिर उसको अमेंड करने का कोई तरीका नहीं है, वो आपको अगले महीने के GSTR-1 में ही अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो पूरी Advisory में आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं कि क्या Advisory है, क्या टर्म्स एंड कंडीशन सरकार ने इस फॉर्म के ऊपर लगाई है। इससे पहले आपको एक क्विक अपडेट दे देते हैं।
कि अगर आप GST से रिलेटेड सारे अपडेट चाहते हैं तो आप हमारी TaxReply GST Library को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी है जिसमें आपको GST से रिलेटेड सारे अपडेट जो हैं, सारे टैक्स एंड कानून सब आपको एक ही जगह पे मिल जाते हैं। अगर आप GST Library चाहते हैं तो आप यहाँ से हमारा प्लान ले सकते हैं। आप कोई भी एक प्लान ले लीजिएगा, हमारे पास वन ईयर से लेके लाइफ टाइम तक के कई सारे प्लान हैं। सिंगल यूज़र प्लान है, मल्टी यूज़र प्लान है, जो प्लान आपको सूट करे वो प्लान आप ले सकते हैं, जैसा पॉकेट आपकी अलाउ करे। बट लेना ज़रूर दोस्तों, क्योंकि GST में इतने अपडेट्स आते हैं कि आप अपने तरफ से तो सारे अपडेट ना तो पढ़ सकते हैं, ना याद रख सकते हैं, ना ही उसको कहीं एक जगह पे सेव रख सकते हैं। ये काम हम आपके लिए करते हैं। हालांकि पेड सब्सक्रिप्शन है हमारा, GST अपडेट जो हमारा चैनल है यूट्यूब वो फ्री है, उसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको फ्री में अपडेट आते रहेंगे। लेकिन लाइब्रेरी जो है वो हमारा पेड सर्विस है। तो चलते हैं दोस्तों अपने अपडेट की तरफ। ये हमारा अपडेट है, detailed manual and FAQ on filing of GSTR 1A by GSTN। GSTN ने यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है कि उन्होंने GSTR 1A को इनेबल कर दिया है। कब से किया है? जुलाई से किया है। यहाँ पे क्लियर उन्होंने बताया है कि जुलाई 2024 से फाइनली उन्होंने इनेबल कर दिया है GSTR 1A को। GSTR 1A की जो FAQ है दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको पूरा FAQ बताता हूँ। ये FAQ आप ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि ये अगर आपको समझ नहीं आया तो 1A में भी आप गलती कर देंगे। तो इसकी टर्म्स एंड कंडीशन सारी FAQ में GST portal ने आपको यहाँ पे लिख के दी है। तो एक एक करके हम सारी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ते हैं, मेरे साथ बने रहिएगा। सबसे पहले लिखा है कि who is required to file GSTR 1A and what is form GSTR 1A। दोस्तों बड़ा ही बेसिक क्वेश्चन है कि 1A है क्या। 1A क्या है? बेसिकली 1 में अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो आप उसको अमेंड कर सकते हैं 1A के थ्रू, सिंपल। 1A क्यों लाया गया? 1 तो पहले ही था कि आप अमेंड तो 1 में भी कर सकते थे, बट 1 में अमेंडमेंट करने के लिए आपको एक महीना वेट करना होता था। फॉर एग्जांपल जुलाई के 1 में अगर आपसे कोई गलती हो गई तो आपको अगस्त तक जाना पड़ता था, एक महीना अगले 1 में उसमें ही आप रेक्टिफाई कर सकते थे। तो अब इसमें क्या होगा कि इसमें आप सेम मंथ में रेक्टिफाई कर सकते हैं, बट कंडीशन लगा रखी है कि GSTR 3B file करने से पहले। दोस्तों यहाँ पे ड्यू डेट नहीं लिखा है, ध्यान रखिएगा आप, due date of filing of GSTR 3B नहीं लिखी है, date of filing of 3B लिखी है। हम उस पर आगे आएंगे अभी। दूसरा लिखा है who is required to file GSTR 1A, जिससे भी गलती हो गई, जो कि जिससे गलती हो गई वो भरे, जिससे गलती नहीं हुई वो ना भरे। कोई कंपलसरी तो है नहीं कि हर एक आदमी गलती करेगा। तो गलती हुई है तो भरिए, गलती नहीं हुई है तो मत भरिए, simple. When GSTR 1A will be available for filing, कब अवेलेबल होगा? आपके 1 भरने के बाद ही अवेलेबल होगा। यानी आपने एक बार 1 भर दिया, आपसे कोई 1 में गलती हो गई है, क्योंकि तभी तो आप रेक्टिफाई करेंगे जब 1 भरेंगे तो। तो डेट ऑफ फाइलिंग या ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग, उसके बाद ही आपका ये जो 1 है वो इनेबल होगा। यानी ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग और डेट ऑफ एक्चुअल फाइलिंग। हालांकि मेरे हिसाब से ये ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग जो है ये इररेलेवेंट है, क्योंकि अगर आपने 1 भरा ही नहीं तो आप 1A कैसे भरेंगे। तो पहले 1 तो भरिए, 1 भरने के बाद कोई गलती हो गई तो आपका ये फॉर्म जो है वो इनेबल हो जाएगा।
दूसरा ये है कि G S T R one A will be open for quarterly filer also, यानी कि आप मंथली में अगर हैं तो मंथली में भी सेम कंसेप्ट चलेगा, यानी जब आपने वन भर दी उसके बाद आप रेक्टिफाई कर सकते हैं, और क्वार्टरली है तो भी आपका सेम कंसेप्ट चलेगा कि आपको अगले क्वार्टर के वन तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप उससे पहले ही इस फॉर्म को फाइल कर दीजिए भर के। दूसरा दोस्तों, what is the due date of filing G S T R one A? ये दोस्तों बड़ा ही इंपॉर्टेंट आंसर है, there is no due date. ये पहला फॉर्म है जिसकी कोई ड्यू डेट नहीं है। GST में ऐसे कम ही फॉर्म्स होंगे, शायद ही कोई ऐसा फॉर्म होगा जिसकी कोई ड्यू डेट ना हो। ड्यू डेट क्यों नहीं है? क्योंकि बेसिकली ये कोई रिटर्न नहीं है, ये अमेंडमेंट ऑफ रिटर्न है। तो अगर आपसे गलती हुई है तो आप भरेंगे, अगर गलती नहीं हुई है तो नहीं भरेंगे, तो इसकी कोई ड्यू डेट नहीं है। हाँ, इस पर कंडीशन लगी हुई है कि G S T R three B के फाइल करने से पहले ही आपको भरनी है। वो आप ड्यू डेट मान सकते हैं कि जब आपकी डेट थ्री बी फाइल हो गई उसके बाद आप नहीं भर सकते, वो आपकी डेडलाइन है, वो आपका लास्ट डेट है। इसके बाद चलते हैं, can I file form G S T R one A after filing form G S T R three B? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मैंने बताया कि आप इसे ही अपनी ड्यू डेट मान लीजिए। हालांकि ड्यू डेट जो है वो नहीं है, G S T R one A की कोई ड्यू डेट नहीं है, नो ड्यू डेट, लेकिन G S T R three B की डेट ऑफ फाइलिंग जो होगी, tax payer can not file G S T R one A once G S T R three B is filed for the same tax period. यानी यहाँ पे एक्चुअल डेट ऑफ फाइलिंग जो है वो देखी जाएगी, एक्चुअल डेट ऑफ फाइलिंग, ना कि ड्यू डेट ऑफ फाइलिंग। तो अगर आपकी ड्यू डेट निकल भी गई है लेकिन आपने थ्री बी नहीं भरा है तो भी आप अपना वन ए भर सकते हैं। आप वन ए भरने के बाद उसको थ्री बी में करेक्ट करके फाइल कर दीजिए। तो D S T R three B की जो आपकी date of actual date of filing है वो आपकी ड्यू डेट बन जाएगी G S T R one A के लिए। Is it compulsory to file G S T R one A? मैंने पहले ही बताया आपको कि कोई कंपलसरी नहीं है, जिससे गलती हुई है वो भरेगा, जिससे गलती नहीं हुई है वो नहीं भरेगा। आपसे गलती हो गई तो भी ज़रूरी नहीं है कि आप वन ए ही भरें, आप अगले महीने के वन में भी रेक्टिफाई कर सकते हैं। क्या क्या रिकॉर्ड आप यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं दोस्तों? G S T R one में, वन ए में आप एक तो न्यू रिकॉर्ड में ऐड कर सकते हैं, टू ऐड न्यू रिकॉर्ड, यानी कि कोई अगर आपसे गलती, कोई रिकॉर्ड छूट गया है तो आप उस रिकॉर्ड को ऐड कर सकते हैं, या कोई रिकॉर्ड आपने डाला गलत डल गया तो आप उसको अमेंड भी कर सकते हैं, यानी अमेंडमेंट का भी ऑप्शन है और एडिशन का भी ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन यहाँ पे है। What are the available modes of preparing G S T R one A? ये ऑनलाइन भी आप फाइल कर सकते हैं या थ्रू जी एस पी भी आप फाइल कर सकते हैं। Can nil return be filed? Can nil form G S T R one A be filed? No. ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि आप नील का फाइल नहीं कर सकते क्योंकि ये मैंडेटरी नहीं है। अगर ये मैंडेटरी होता तो फिर ये नील का भी होता ऑप्शन यहाँ पे, लेकिन चूंकि ये मैंडेटरी नहीं है, ये सिर्फ वही पर्सन फाइल करेगा जिससे जी एस टी आर वन में कोई गलती हो गई। तो अगर गलती हुई है तो डेफिनेटली इसके अंदर जो है वो कुछ ना कुछ डेटा तो जाएगा, आप नील फाइल नहीं कर सकते। अगर आपका नील फाइल करना है इसका मतलब है कि आपकी कोई गलती नहीं हुई है, तो आप आराम से बैठिए, आपको G S T R one A file करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
Can I amend the records reported in earlier GSTR 1A, GSTR 1 in current GSTR 1A? ये दोस्तों इसका आंसर होगा नो। यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि क्या मैं अपने पिछले महीनों की गलती को इस महीने के GSTR 1A में ठीक कर सकता हूँ? तो द आंसर इज़ नो। यानी आप सिर्फ करंट मंथ की गलती ही ठीक कर सकते हैं। करंट मंथ का मतलब जिस महीने का आपने वन भरा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका जुलाई का वन आपने भरा है तो आप जुलाई की ही गलतियां ठीक कर सकते हैं, आप जून की, मई की, अप्रैल की, उनकी गलतियां वन ए में ठीक नहीं कर सकते। तो उसकी गलती कैसे ठीक करेंगे? उसकी गलती आप जैसे आज तक करते आए हैं, GSTR 1 में जाइए, वहाँ पे अमेंडमेंट कर दीजिएगा, नेक्स्ट मंथ के वन में फाइल कर दीजिएगा। Can I file form 3B if I save records in form GSTR 1A but did not file GSTR 1A? यहाँ पे GSTN ने देखिए एक्सट्रीम दिमाग लगाया है कि उन्हें पता है कि ये हिंदुस्तान है, यहाँ पे हर तरह के रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे लोग इस फॉर्म के साथ। तो GSTN ने यहाँ पे पहले ही इसका सोल्यूशन दे दिया है कि यहाँ पे GSTN ने क्या बताया कि भाई अगर किसी टैक्स पेयर ने GSTR 1A में कोई रिकॉर्ड सेव कर दिया ऑनलाइन जाके लेकिन फाइल नहीं किया, उसका कुछ भी रीज़न हो सकता है कि भाई या तो उसको फाइल करना ही नहीं था, वो सिर्फ टेस्ट कर रहा था कि देखें कि काम भी करता है कि नहीं करता है, ठीक है, या फिर वो सेव करके भूल गया, फाइल नहीं कर पाया, उसे लगा कि भाई अभी कुछ और चेंजेस होंगे तो उसने फाइल नहीं करी। फॉर what ever reason अगर आपने GSTR 1A में कोई डेटा डाला और उसे फाइल नहीं किया तो आप GSTR 3B को फाइल नहीं कर पाएंगे। तो उसके दो ही ऑप्शन है, या तो आप GSTR 1A में जाके डिलीट कर दीजिए सारा रिकॉर्ड तो आप 3B file कर पाएंगे, या फिर आप GSTR 1A को फाइल कर दीजिए तो फिर आप GSTR 3B file कर पाएंगे। सिंपल, यानी कि आधा अधूरा काम नहीं करना दोस्तों, या तो उसमें रिकॉर्ड डाल के भर देना या रिकॉर्ड ही मत डालना GSTR 1A में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि can I add details of debit note और credit note in form GSTR 1A? Answer is yes, कि हाँ आप डेबिट नोट और क्रेडिट नोट की डिटेल्स भी डाल सकते हैं GSTR 1A में। Can recipient GSTN be amended in GSTR 1A? The answer is no. ये दोस्तों मुझे थोड़ा सा समझ नहीं आया कि भाई जब दे ही रहे थे सारा अमेंडमेंट का ऑप्शन तो ये वाला ऑप्शन भी दे देते कि अगर G S T, G S T I N में कोई गलती हो गई, यानी कि आपने जिसको सेल करी, आपकी जो पार्टी है, अगर उसका GST नंबर आपसे गलत डल गया तो आप ठीक कर सको। उसका ऑप्शन पता नहीं GSTN ने यहाँ पे दिया नहीं, बल्कि दे देना चाहिए था, क्योंकि ये गलती काफ़ी कॉमन होती है दोस्तों। अक्सर होता है कि मिलते जुलते नाम होते हैं। फॉर एग्जांपल आपका अकाउंटेंट है या आपका कोई अकाउंट्स पर्सन है, वो एंट्रियाँ कर रहा है और मिलते जुलते नाम है, आपने मिस्टर ए को सेल किया और वो चला गया मिस्टर बी में, या कोई भी आपका मिलता जुलता नाम है, तो गलतियाँ हो जाती हैं इस तरह की, तो उसमें GST नंबर भी गलत हो जाता है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी GSTN को देना चाहिए था मेरे हिसाब से, जिससे टैक्स पेयर को काफ़ी फ़ायदा होता। क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत यहीं पे आती है कि जब किसी गलत टैक्स पेयर का नंबर डल जाता है, यानी कि जिसका बिल था उसको दिखाई नहीं दे रहा होता अपने पोर्टल पे, और जिसका था उसको दिखाई नहीं दे रहा, जिसका नहीं था वहाँ दिख गया। तो बेसिकली यहाँ पे शायद मुझे लग रहा है कि उन्होंने जो टू बी को फ्रीज़ किया हुआ है, उन्हें वहाँ को डिफ़िकल्टी आ रही होगी कि G S T R two B freeze हो जाएगा तो उसके बाद टैक्स पेयर जो है वो वन को रेक्टिफाई कर देगा, तो उसको कैसे मैनेज करेंगे। बट मैनेजमेंट तो जी एस टी एन की जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी तो नहीं है। हमारी तो पॉसिबल जिम्मेदारी है कि भाई आप गलती हो गई उसको ठीक करने का तरीका बताइए, मैनेज कैसे करना है वो आप देखिए। इसी बात का कॉन्ट्रैक्ट लिया हुआ है जी एस टी एन को, जो कंपनियां हैं वो बड़ी बड़ी कंपनियां इसी बात का कॉन्ट्रैक्ट लेती हैं कि भाई टैक्स पेयर अगर फाइल करेंगे तो कैसे करेंगे, गलती करेंगे तो उसको ठीक कैसे करेंगे। तो ये सबकी जिम्मेदारी G S T N portal की है। तो ये वाला ऑप्शन भी जो है जी एस टी एन को जल्दी ही प्रोवाइड कराना चाहिए ताकि टैक्स पेयर्स को सुविधा हो जाए। दूसरा यहाँ पे बताया है दोस्तों कि अगर कोई टैक्स पेयर पूछ रहा है कि भाई मैंने क्वार्टरली फाइलिंग करी हुई है, मैंने आपका फर्स्ट मंथ का और सेकंड मंथ का I F F में फाइल किया हुआ है, तो क्या मैं भी G S T R one A को ऑप्ट कर सकता हूँ? तो जी एस टी ने बताया कि हाँ, वो भी G S T R one A को ऑप्ट करके फाइल कर सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि can G S T R one A filed amended again, can the filed G S T R one A amended again if the G S T R three B is not filed. जो मैंने आपको शुरू में बताया था दोस्तों कि देखिए गलती की दोबारा माफ़ी नहीं मिलेगी। अगर वन में कोई गलती हो गई, जी एस टी आर वन में कोई गलती हो गई तो आप G S T R one A भर दो, लेकिन वन ए में कोई गलती हो गई तो फिर आप दोबारा इसको अमेंड नहीं कर सकते, फिर तो आपको नेक्स्ट मंथ के जी एस टी आर वन का ही वेट करना पड़ेगा, तभी आप उसको करेक्ट कर पाएंगे। तो दोस्तों ये पूरी Advisory है G S T N portal की G S T R one A को लेके। तो वन ए बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्म है, आप इसे इग्नोर मत करिएगा क्योंकि ये फॉर्म आपको आने वाले समय में बहुत काम आने वाला है। हमारे तो बहुत ज़्यादा काम आने वाला है क्योंकि गलतियाँ होती रहती हैं। तो इस फॉर्म की Advisory और फॉर्म को आप सेव करके रख लीजिएगा। अगर फॉर्म से रिलेटेड आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आप हमारी टीम का कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, वहाँ से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि अगर आपको कोई GST के अपडेट्स आपको चाहिए तो आप हमारी लाइब्रेरी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लाइब्रेरी को जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सारे अपडेट्स यहाँ पे रेगुलरली मिल जाएंगे। हम डेली अपडेट्स यहाँ पे डालते हैं तो आपको जितने भी अपडेट GST के हैं, act and rules, notification, circular, press release, वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। प्लान मैंने आपको बता दिया कि कोई भी प्लान आप ले सकते हैं, एक साल से लेके लाइफ टाइम तक के हमारे प्लान्स हैं, वो सारे प्लान्स आप चेकआउट कर लीजिएगा। कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो हमारी टीम आपके लिए हमेशा हाजिर है। आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, या आप हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। शुक्रिया।